Hi everyone, now we will talk about the American Convention. अभी हमने अपनी पिछली वीडियो में यूरोपियन कन्वेंशन के बारे में पढ़ा था। ये वो रीजनल एग्रीमेंट्स होते हैं जिनमें ह्यूमन राइट्स को कैसे प्रमोट और प्रोटेक्ट किया जाता है, उसके लिए कुछ कन्वेंशंस होती हैं और उसमें से एक कन्वेंशन हमने पढ़ी जिसको कहते हैं यूरोपियन कन्वेंशन। अब दूसरी कन्वेंशन हम पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है American Convention on Human Rights, जिसको हम ACHR के नाम से भी जानते हैं। अब सबसे पहले हम बात करेंगे कि ACHR या अमेरिकन कन्वेंशन बनी क्यों। अमेरिकन कन्वेंशन बनने का के पीछे रीज़न था कि ये लोगों के जो फ्रीडम्स हैं, राइट्स, राइट ऑफ फ्रीडम्स हैं, आ, उनको रिस्पेक्ट देना चाहते थे। नंबर टू, ये ये इंश्योर करना चाहते थे कि लोगों के जो भी फ्री, इनके राइट्स हैं और इनके फ्रीडम्स हैं, वो पीपल जो है वो फील फ्री करें, वो उनको आराम से यूज़ कर सके विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन। उनको पता होना चाहिए कि उनके क्या राइट्स हैं, क्या फ्रीडम्स हैं। इस अमेरिकन कन्वेंशन को Pact of San Jose de Costa Rica के नाम से भी जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट टर्म, ये आपको इस नाम से भी आ सकता है कन्वेंशन। क्या कहा मैंने? Pact, P A C T, Pact of San, S A N, San Jose, J O S E, Jose, D D E D, Costa, C O S T A, Costa Rica, R I C A, Rica. Pact of San Jose de Costa Rica के नाम से भी इस कन्वेंशन को हम जानते हैं, जो कि इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए इसी लक्ष्य से बनाया गया था। अब इसको बनाया किसने? यूरोपियन कन्वेंशन बनाया था यूरोपियन कंट्रीज ने मिलकर। अमेरिकन कन्वेंशन बनाया वेस्टर्न कंट्रीज ने मिलकर। जितनी भी वेस्टर्न कंट्रीज हैं उन सबने इकट्ठे होके अमेरिकन कन्वेंशन बनाया। और अमेरिकन कन्वेंशन का जो मेन एम था वो था प्रोटेक्ट करना ह्यूमन राइट्स को, ठीक है, जितने भी अमेरिकन स्टेट्स हैं उनमें, and Organization of American States में 32 मेंबर नेशंस थे। इसको जितने लोगों ने मिलके बनाया उनको बोलते हैं Organization of American States, OAS। OS में टोटल 32 मेंबर्स आए थे, जिसमें से 21 ने इसको रेटिफाई भी किया, 21 ने इसको लागू किया। अब इसका पर्पस क्या था? To consolidate a system of personal liberty, ताकि एक कंसोलिडेट किया जा सके एक पर्सनल लिबर्टी और सोशल जस्टिस का ऐसा सिस्टम जो कि एसेंशियल राइट्स जो हैं ह्यूमन बीइंग के उनको प्रोटेक्ट एंड प्रमोट कर सके। अब ऐसे कौन-कौन से राइट्स हैं जो ACHR promote और प्रोटेक्ट करता है? वो दो कैटेगरीज बनाते हैं इसका, civil and political rights, number two socio economic and cultural rights. ये दो कैटेगरीज इन्होंने ब्रॉड कैटेगरीज बनाई है। पहला है सिविल एंड, uh, पॉलिटिकल राइट्स, वो राइट्स जो गवर्नमेंट हमें देती है। दूसरा है economic, social and cultural rights, that is very important again. अब इसमें हम पढ़ते हैं कि सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स में आता क्या क्या है। सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स में आते हैं right to individual personality, right to human treatment, freedom from slavery, right to fair trial, right to assembly, right to nationality, right to participate in government work, right to protection of law, etcetera. And if we talk about economic, social and cultural right, अगर हम उसकी बात करें तो इसमें आता है आपका right to work, trade union rights, right to education, right to food.
Right to social security, right to health and healthy environment, ये सारे आपके जो बेसिक राइट्स हैं जो आपको मिलने ही मिलने चाहिए, वो economic, social and cultural rights की कैटेगरी में डाले गए हैं। अब इस पे एक रिस्ट्रिक्शन क्या है? यहाँ पर ACHR में एक रिस्ट्रिक्शन भी है। रिस्ट्रिक्शन क्या है कि ये जितने भी राइट्स हैं आपको सब मिलेंगे, सब प्रोटेक्ट किए जाएँगे अनटिल एंड अनलेस कोई इमरजेंसी ना हो। अगर आपके स्टेट में कोई इमरजेंसी लगी हुई है या कोई भी ऐसा वॉर छिड़ा हुआ है या कोई भी स्टेट के ऊपर कोई खतरा मंडरा रहा है या कुछ भी एक्स वाई जेड कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन होती है जहाँ पर स्टेट के ऊपर कोई थ्रेट है, तो वो उस टाइम पे आपकी ये राइट्स को छीन सकते हैं। Suppose right to food, right to food during curfews and during, अगर आप ईस्टर्न स्टेट्स में देखें तो मोस्टली कर्फ्यूज लगे रहते हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर कर्फ्यू लगता है तो आपको खाना प्रॉपर नहीं मिलता है, ब्रेड्स बड़ी मुश्किल से मिलेंगी आपको, बटर्स बड़ी मुश्किल से मिलेंगे, तो जो मिलता है आपको वो खाना पड़ेगा। वहाँ खड़े होकर आप ये नहीं कह सकते मेरा तो राइट टू फूड है, मेरे को तो चाहिए खाना, नहीं, ड्यूरिंग इमरजेंसी वो सब रोक दिया जाता है। तो सारे आपके राइट्स को सस्पेंड कर देते हैं ड्यूरिंग स्टेट डेंजर और स्टेट इमरजेंसी। अच्छा, now what are its machineries? European में हमारी तीन बॉडी थी, यहाँ पर दो हैं, ठीक है, ACHR में। Inter America, International American Commission on Human Rights number one, and number two is International American Court of Human Rights. वहाँ पर भी कमीशन भी था, कोर्ट भी था और कमेटी थी तीसरी। यहाँ पर कमेटी कोई नहीं है, यहाँ पर इंटरनेशनल अमेरिकन कमीशन है ह्यूमन राइट्स पर और इंटरनेशनल अमेरिकन कोर्ट है ह्यूमन राइट्स का। अब यहाँ पर इंटरनेशनल कमीशन को एक क्वाजी जुडिशियल बॉडी बोला जाता है, जहाँ पर जितने भी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अमेरिकन स्टेट्स थे, अ, जिन्होंने कन्वेंशंस किया था, वो सब इसके मेंबर्स होते हैं। And so that they can decide on punishment and liability of violations of, uh, human rights. जो भी वायलेशन करता है ह्यूमन राइट्स का, उसके अगेंस्ट ये पनिशमेंट डिक्लेयर कर सकते हैं, उसके अगेंस्ट क्या लाइबिलिटी उसकी बनेगी ये भी ये बताते हैं। इस कमेटी के अंदर सात मेंबर होते हैं टोटल। और इसका मोड और, अ, कंप्लेन करने का जो, अ, मोड जो होता है पिटीशन या कंप्लेन करने का, वो थ्रू एनजीओ हो सकता है, कोई भी मेंबर स्टेट डायरेक्ट पिटीशन इसमें डाल सकती है। दूसरा हमारा बॉडी है International American Court on Human Rights. इसमें ऑटोनॉमस जुडिशियल इंस्टीट्यूशन कहा जाता है इसको, जो इंटरनेशनल अमेरिकन कमेटी के साथ मिलकर एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बनाती है और ये सारे ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने का काम करती है with organisation of American states. इसमें सात जज होते हैं जो कि हाईएस्ट मॉरल जजमेंट के, अ, से बिलोंग करते हैं और इनको ह्यूमन राइट्स की सबसे हाईएस्ट नॉलेज मानी जाती है कि इनके पास ह्यूमन राइट्स की सबसे हाईएस्ट नॉलेज एंड सबसे हाईएस्ट, अ, एक्सपीरियंस होता है इनके हाथ में, तो वो सात मेंबर होते हैं। तो basically American, uh, Convention on Human Rights और European Convention on Human Rights more और लेस सेम है, बस उसके अंदर वहाँ पर अमेरिकन वाले में, अ, जो है वो सारी वेस्टर्न कंट्रीज ने मिलके उसको बनाया है और ECHR में यूरोपियन कंट्रीज ने बनाया है। अमेरिकन में दो बॉडीज़ हैं, वहाँ तीन बॉडीज़ हैं, बट इसका एक ब्रॉड डिस्क्रिमिनेशन हम अपनी अगली वीडियो में करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तब तक आप इसको अच्छे से रिवाइज कीजिए। Thank you.